हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है संस्कृत तरंग Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए Jay Cee Publication की बुक है, चैप्टर नंबर 2 वृद्धव्याघ्रस्य कथा, यानी कि एक बूढ़े बाघ की कहानी आज आप इस वीडियो में सुनेंगे। Easy explanation, solve book exercise, written अनुवाद, प्रत्यय का प्रयोग करना भी सीखेंगे। ठीक है, पहला चैप्टर अपलोड हो चुका है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर फटाफट से देख लीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। आज ये पाठ अगर अच्छे से समझ में आ जाता है तो वीडियो को लाइक दिए बिना बिल्कुल मत जाइएगा और दोस्तों के साथ शेयर किए बिना भी मत जाना, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। <clears throat> वृद्धव्याघ्रस्य कथा, बूढ़े बाघ की कहानी। पुरा दक्षिणा अरण्य एको वृद्ध व्याघ्र आसीत। पूरा मतलब प्राचीन काल में, दक्षिणा अरण्य, अरण्य होता है वन में, जंगल में, प्राचीन काल में दक्षिण वन में एक बूढ़ा बाघ था। यदा स वार्धक्यवशात पशूनां संहारे असमर्थ अभवत। वार्धक्यवशात मतलब बुढ़ापे के कारण, ठीक है। यदा मतलब जब, स मतलब वह, जब वह बुढ़ापे के कारण पशुनाम संहारे, पशुओं को मारने में या उनका संहार करने में असमर्थ है अभवत, असमर्थ हुआ, तदा तेनेकम उपाय चिंतित है, तब उसने एक उपाय सोचा। क्लियर। स सरस्तीरम गत्वा स्नातः कुशहस्तः अवदत्। स सरस्तीरम यानी कि वह तालाब के किनारे, गत्वा मतलब जाकर, स्नातः मतलब नहाया हुआ, कुशहस्ता मतलब कुशा हाथ में लिए हुए, अवदत मतलब बोला, कुशा क्या होती? घास। वह तालाब के किनारे जाकर नहाया हुआ कुशा हाथ में लिए हुए बोला, भो भो पांथा, अरे अरे राहगीरो, इदम स्वर्ण कंगनम गृह्यताम, ये सोने का कंगन लीजिए। तस्य वंचासी श्रुत्वा भयात को अपि तत्समीपम न गतवान। तस्य मतलब उसके, वचांसी श्रुत्वा वचन या बातें सुनकर, भय से, भयात मतलब डर से, को अपि कोई भी, तत्समीपम उसके समीप या उसके पास, ना गतवान ना गया। ततः लोभा आकृष्टनेन केंचित पांथेन चिंतितम। ततः मतलब तब, लोभ आकृष्टेन लोभ से आकर्षित, केंचित पाथेन किसी राही ने, चिंतितम सोचा, भागेन तत्संभवती भाग्य से ऐसा संभव हो पाता है। स व्याघ्रम पृच्छत, उसने बाघ से पूछा, कुत्र त्व कंगनम, कहाँ है तुम्हारा कंगन? व्याघ्र हस्तम प्रसार्य दर्शयति। बाघ ने हस्तम मतलब हाथ, प्रसार्य मतलब फैलाकर, दर्शयति मतलब दिखाता है। बाघ हाथ फैलाकर दिखाता है, जब बाघ ने हाथ फैलाकर दिखाया, ठीक है। पांथो अवदत, राहगीर बोला, कथम हिंसके त्वयि विश्वास है कर्तव्य।
तुम जैसे हिंसक पर विश्वास कैसे किया जाए? पांथो अवदत, पांथ मतलब राही, राहगीर बोला। कथम हिंसके त्वयि विश्वासा, त्वयि से शुरू कर लीजिएगा। तुम जैसे हिंसके, हिंसक पर कथम कैसे विश्वासम कर्तव्य कर्तव्य विश्वास किया जाए। व्याघ्र अवदत, बाघ बोला, श्रीनु रे पांथ है ओ राही सुनो, पूर्वम यौवन दशायाम अहम दुराचारी आसम, पहले जवानी में मैं बुरे आचरण वाला था, यानी कि दुराचारी था। अनेक गो ब्राह्मण मनुष्य आदि नाम वदात संचितेन पाप कर्मणा मम अनेके दारा पुत्राश्च मृता। अनेक गो ब्राह्मण मनुष्य आदि नाम, अनेक गायों, ब्राह्मणों और मनुष्यों आदि के वध से संचितेन पाप कर्मनान, संचितेन होता है एकत्रित हुए, पाप कर्मना पाप कर्मों से, मम अनेके दारा मेरे अनेक, मेरी अनेक पत्नियां, दारा होती पत्नियां, मेरी अनेक पत्नियां, पुत्राश्च मृता और पुत्र मर गए। फिर से सुन लीजिए ध्यान से, अनेक गायों, ब्राह्मणों और मनुष्यों के वध से एकत्रित हुए पाप कर्मों से मेरी अनेक पत्नियां और पुत्र मर गए। इदानीम कस्यचित् धार्मिकस्य उपदेशेन तत् प्रायश्चित्तं कर्तुम् इच्छामि। इदानीम अब, कस्यचित् किसी, धार्मिकस्य उपदेशेन धार्मिक व्यक्ति के उपदेश से, तत् प्रायश्चित तत् प्रायश्चित्तं कर्तुम् इच्छामि उस प्रायश्चित, उस का प्रायश्चित करना चाहता हूँ। कर्तुम मतलब करना, इच्छामि मतलब चाहता हूँ, तो दो वर्ड इकट्ठे जोड़ दिए, कर्तुम इच्छामि, ठीक है। अब किसी धार्मिक व्यक्ति के उपदेश से उसका प्रायश्चित करना चाहता हूँ। अस्मादेवा अहम स्नानशीलो धाता वृद्धो गलित नख दंत दयावांच कथम ना विश्वसनीय। अस्मात् देवा अहम कहते हैं, अब क्या बता रहा है कि अस्मात्, अस्मात् से बना है अस्मात् देवा अहम, ठीक है। अस्मात् आवहम स्नानशीलो, इससे मैं, अस्मात् प्लस अहम से बना है ना, तो इससे मैं स्नानशीलो स्नान करने वाला, दाता मतलब देने वाला, वृद्धो मतलब बूढ़ा, ठीक है। गलित नख दंत दयावांच, दयावांचा क्या होता है? दयालु। गलित नख दंत नाखून और दांतों से रहित जो होता है, ठीक है। जब आप गलित का मतलब क्या निकाल सकते हैं कि पिघले हुए नाखून और दांत वाला बूढ़ा हूं। फिर से सुन लीजिए, इससे मैं स्नान करने वाला, देने वाला, पिघले हुए नाखून और दांत वाला बूढ़ा हूं, और मुझ पर कथम ना विश्वसनीय, कैसे भरोसा नहीं किया जा सकता। मम एतावान लोभ विरह, मम एतावान मैं लोभ रहित क्या हो गया हूं, मैं लोभ रहित हो गया हूं। यत स्वहस्त, यत स्वहस्तगतम अपि स्वर्ण कंगनम जस्मयी कस्मैचित दातुम इच्छामि। इसलिए अपने हाथ से, स्वहस्त मतलब अपने हाथ से, स्वर्ण कंगनम ये सोने का कंगन, कस्मई किसी को दातुम इच्छामि देना चाहता हूँ, इसलिए अपने हाथ से भी ये सोने का कंगन किसी को देना चाहता हूँ। मया धर्मशास्त्राणि अपि अधीतानि, मैंने धर्मशास्त्रों का अध्ययन भी किया है। धर्मशास्त्राणि अपि अधीतानि, मैंने धर्मशास्त्रों का अध्ययन भी किया है। कुछ वर्ड्स लिखने में हो सकता है मिसिंग हो गए हों, जैसे बी वर्ड हो सकता है मिस हो गया हो, तो आप वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, अनुवाद लाइन टू लाइन सुनिएगा। ओके। मातृवत परदारेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत, लोष्ठवत पता है आपको क्या होता है? मिट्टी का टुकड़ा जो होता है, ठीक है। मातृवत <clears throat> तो बताया क्या है आगे? मातृवत परदारेषु, पराई स्त्रियों में, परदारेषु का मतलब होता है पराई स्त्रियों में, यानी कि दूसरे की पत्नी को, मातृवत अपनी माँ की तरह, परद्रव्येषु दूसरे के धन को, लोष्ठवत मिट्टी के ढेले के समान, आत्मवत सर्वभूतेषु अपने को, जो सभी को, सर्वभूतेषु होता है सभी को, आत्मवत अपने जैसा, जय पश्यति जो देखता है स पंडित है, वह पंडित है, वह ज्ञानी है। फिर से सुन लो, पराई स्त्रियों को अपनी माँ की तरह, दूसरे के धन को मिट्टी के ढेले के समान, सभी को अपने समान या अपने जैसा जो देखता है वह पंडित है, वह ज्ञानी है, ठीक है। त्वम तु दरिद्र प्रतीयसे, तो तुम दरिद्र प्रतीत हो रहे हो, अतः एतत् स्वर्ण कंगनम तुभ्यमेव दातुम इच्छामि, इसलिए ये सोने का कंगन तुम्हें ही देना चाहता हूं। यतः क्योंकि दरिद्रान भर कौन्ते मा प्रयशे वरे धनम व्याधि तस्य औषधम पथ्यम निरुजस्य किमौषधम। व्याधि तस्य क्या होता है? रोगी का, ठीक है। निरुजस्य क्या होता है? निरोगी का, जो निरोग होता है, जैसे कोई रोग नहीं होता। दरिद्रान से शुरू करते हैं। दरिद्रान भर कौन्ते किसे कहा गया ये? अर्जुन के लिए। हे अर्जुन, हे अर्जुन, दान देना हो तो किसे दो? दरिद्र, गरीबों को दो। प्रयश्यवरे धनम देना हो तो, ठीक है। प्रयश्यवरे धनम व्याधि तस्य औषधम, कहता है धन, फिर से सुन लीजिए, दरिद्रान भर कौन्ते मां प्रयशे ईश्वरे धनम। पहले उसने बोला कि हे अर्जुन, कौन्ते को, हे अर्जुन, कुंती का पुत्र है ना कौन्ते, हे अर्जुन दान देना हो तो गरीबों को दो, धनवान को धन मत दो, दान धन दान मत दो, धनवान को धनम मत दो। प्रजेशेश्वरे व्याधि तस्य औषधम, क्योंकि औषध रोगियों का सहायक है, जो निरुजस्य जो निरोग है उसके लिए किम औषधम, औषध किस काम का। जो निरोगी है उसे दवाई देके क्या करोगे, ठीक है ना। औषधि तो रोगियों की मदद करती है ना दवाई, तो जो निरोगी है उसके लिए औषध किस काम का। तो हे अर्जुन, दान देना हो तो गरीबों को दो, धनवान को धन दान मत दो, क्योंकि औषध रोगियों का सहायक है, जो निरोग है उसके लिए औषध किस काम का। तद यदि त्वं स्वर्ण कंगनम इच्छसि, तब यदि तुम सोने का कंगन चाहते हो, तरही सरसी स्नातव स्नातवा स्वीकरो, तो सरोवर में स्नान करके लो। तथा यात विश्वास है पांथ यावदेवम सनातुम सरसी प्राविशत तावदेव पंके निमोजितम अभूत। ततः यात विश्वास है, यात विश्वास है क्या होता है? विश्वास उत्पन्न होने वाला, ठीक है। तावदेव क्या होता है? वैसे ही पंके होता है कीचड़ में, तो ततः यात विश्वास है कहता है तब यात विश्वास है उसकी बात पर विश्वास करके पांथ है राहगीर ने जैसे ही यावदेव जैसे ही सनातुम सरसी प्राविशत स्नान के लिए तालाब में प्रवेश किया, तावदेव पंके निमोजितम वैसे ही कीचड़ में गिर गया, निमज्जितो वैसे ही कीचड़ में, पंके क्या होता है? कीचड़ में, निमज्जिता क्या होता है? डूब गया, फंस गया, वैसे ही कीचड़ में फंस गया या गिर गया, ठीक है। पंके पतितम पांथम दृष्टवा, कीचड़ में फंसे राही को देखकर व्याघ्रो अकथयत, बाघ ने कहा अरे त्वम तु पंके पतित है, अरे तुम तो दलदल में फंस गए। एष त्वम अप-, त्वम उत्थाप्यामि इत्युक्त्वा, एष त्वाम उत्थाप्यामि इत्युक्त्वा स व्याघ्रः शनैः शनैः तत् समीपम आगतः। अब कहता है कि एष त्वाम उत्थापि, उत्थापयामि क्या होता है? निकालता हूँ, ठीक है। उत्थापयामि क्या होता है? निकालता हूँ या उठाता हूँ। तो कहता है कि अरे तुम तो दलदल में फंस गए, एष त्वाम उत्थापयामि तो तुम्हें दलदल से निकालता हूँ, तो तुम्हें निकालता हूँ, इत्युक्त्वा ये कहकर स व्याघ्र वह बाघ शना शना तत् समीपम आगता उसके पास धीरे धीरे आया, ये कहकर धीरे धीरे वह बाघ उसके पास आया। ततः तेन व्याघ्रेणासौ कहता उसके बाद उस व्याघ्र के द्वारा कंठे धृतः वह गले से पकड़ा गया, मारितः मारा गया, खादिश्च और खा लिया गया। अतः सत्यमुच्यते, अतः सत्य ही कहा है, सर्वस्य ही परीक्ष्यन्ते स्वभावा नेत्रे गुना, नेत्रे मतलब अन्य नहीं, गुना मतलब गुण, तो परीक्षन्ते स्वभावा सभी के निजी स्वभाव की ही पहले परीक्षा ली जाती है, ना कि अन्य गुणों की। अतिथ्य ही गुणान सर्वान स्वभावो मूर्धि न वर्तते, उनके अन्य गुणों की तुलना में क्या रहता है? निजी स्वभाव प्रभावी रहता है। मूर्धिना होता है श्रेय, सबसे ऊपर रहता है, वर्तते मतलब होता है, अतिथ्य मतलब लांघ कर, छोड़कर, अन्य, तो हमने इस तरह से कर लिया कि उनके अन्य गुणों को छोड़कर या अन्य गुणों की तुलना में निजी स्वभाव जो है वो प्रभावी रहता है। I hope explanation समझ में आ गई हो। एक्सरसाइज पे आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है व्याघ्र कहाँ था? तो व्याघ्र दक्षिण वन में था, दक्षिणारण्य। व्याघ्र कब दुराचारी हुआ?
कब हुआ था वो दुराचारी? पहले तो वो कहता था ना कि मैं दुराचारी हूँ जवानी में, तो आपने लिख दिया यो यौवन दशायाम। इदानीम व्याघ्र धार्मिक उपदेशेन किम कर्तुम इच्छा इच्छति। इदानीम, अब व्याघ्र धार्मिक उपदेश से क्या करना चाहता है? प्रायश्चित। पंडित है परद्रव्येषु किंवत पश्यति, कहता है जो ज्ञानी होता है ना वो पराई स्त्रियों को, पराई स्त्री परदारेशु नहीं है पर द्रव्येशु है, दूसरे के धन को किसके समान देखता है? मिट्टी के ढेले के समान, लोष्ठवत। कीदृश है पांथ सरसी प्राविशत, कहता कैसा राही जो है वो सरसी प्राविशत प्रवेश कर गया तालाब में, जात विश्वास है, उस पर विश्वास करके चला गया था ना पानी में, उसकी बात पे विश्वास कर लिया था। कीदृश है पांथा, कैसे चला गया था? कहते पांथ कुत्र निमज्जितो अभूत, कहता कि जो राहगीर है वो कैसे सॉरी जो राहगीर है वो कहाँ डूब गया था? तो पंके कीचड़ में। क्या मूर्धिना भवत, कहता क्या श्रेष्ठ है स्वभाव, स्वभाव है श्रेष्ठ। फिर पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है, व्याघ्र ने कब उपाय सोचा? कब सोचा था उसने? कि जब व्याघ्र ने बुढ़ापे के कारण, उसने कहा था ना बुढ़ापे के कारण पशुओं को मारने में जब वो असमर्थ हुआ तब उसने एक उपाय सोचा। व्याघ्र की पत्नियां और पुत्र कैसे मरे थे? बताया था कहानी में कैसे मरी थी उसकी पत्नियां और पुत्र, उसके पाप कर्मों से, ठीक है, क्योंकि उसने अनेक गायों ब्राह्मणों मनुष्यों के वध से संचित हुए जितने भी पाप कर्म किए थे उससे उसके पुत्र मर गए, पत्नियां मर गई। व्याघ्र इदानीम कथम विश्वसनीय, कहता व्याघ्र पर कैसे विश्वास किया जाए, ठीक है। पांथ है जो राहगीर है कब कीचड़ में फंस गया। सर्वस्य किम परीक्षा, सबकी किसकी परीक्षा करनी चाहिए? सबके निजी स्वभाव को जांचना चाहिए सबसे पहले, स्वभाव कैसा है, निजी स्वभाव की। पंडित कौन होता है, ज्ञानी कौन होता है, और जो औषधि है कहता है वो रोगी पथ्यम राहगीर के लिए कैसी थी औषधि, यानी कि जो औषधि है वो क्या करती है, रोगियों की सहायक होती है ना, जो निरोग है उसके लिए औषध जो है वो किस काम की, ठीक है। चलिए, पथ्यम होता है संबल किसी चीज का। थर्ड क्वेश्चन है, रेखांकित पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण करना है उसके वचन सुनकर, तो किसके वचन सुनकर? कानी, ठीक है। <clears throat> उसने किसके वचन सुनकर डर से कोई भी उसके समीप नहीं गया, उसके क्या सुनकर, कानी सुनकर। व्याघ्र ने हाथ को फैलाकर दिखाया, तो व्याघ्र ने क्या फैलाकर दिखाया? कम, हस्तम का हो गया कम, ठीक है। इदानीम धार्मिकस्य उपदेशेन, कहता है अब क्या करता हूँ, धार्मिक, किसी धार्मिक के उपदेश से क्या करना चाहता है वो, तत्प्रायश्चित, उसका प्रायश्चित करना चाहता है, ठीक है। तो अब किसके उपदेश से? इकट्ठे किए गए पाप कर्मों से मेरी अनेक पत्नी और पुत्र मर गए, तो इकट्ठे किए गए पाप कर्मों से मेरा कौन मर गया? के कीचड़ में गिरे हुए राही को देखकर व्याघ्र ने कहा, तो किस में गिरे हुए, ठीक है, कीचड़ में आंसर हो गया। ये सोने का कंगन तुम्हें देना चाहता हूँ, ये सोने का कंगन किस लिए देना चाहता हूँ? कसमई। चलिए, क्वेश्चन नंबर फोर में संधि विच्छेद है, दक्षिणा अरण्य, दक्षिण प्लस अरण्य, आपको पता ही है दीर्घ संधि है। उसके बाद व्याधि तस्य औषधम, व्याधि तस्य प्लस औषधम, लोभाकृष्टेन लोभ प्लस आकृष्टेन, मनुष्यादीनाम मनुष्य प्लस आदीनाम, यावदेव यावत प्लस एव, ठीक है, यावत प्लस एव, तो बन गया आपका यावदेव। आगे इत्युक्तवा, इति प्लस उक्तवा, खादिश्च खादित प्लस च, प्लस नहीं बोलते इसको, धन बोलते हैं। प्राविशत प्रधन अविशत, प्रयशेश्वरे प्रयश धन ईश्वरे, अस्मात् धन एव प्लस अहम, ठीक है, अस्मात् देव अहम। उसके बाद प्रत्यय अलग करने हैं तो आपको पता है कत्वा प्रत्यय में त्वा लास्ट में बच जाता है, तो धातु हो गई गम, प्रत्यय हो गया कत्वा, शब्द बन गया गत्वा, ठीक है, गम प्लस कत्वा। उसी प्रकार से दृश प्लस कत्वा दृष्टवा, उसी प्रकार ये सारी धातुएं हैं आपकी। आगे में लेप प्रत्यय लगा हुआ है, लेप प्रत्यय में धातु से पहले उपसर्ग का होना बहुत जरूरी है। जैसे आदाय में आ है, विहाय में वी है, उपगम्य में उप है, विचिंत्य में वी है, अकरण्य में आ है, आनीय में आ है, ये सारे उपसर्ग लगे हुए हैं। तो उपसर्ग प्लस धातु, तो आ प्लस दा धातु प्लस लेप प्रत्यय हो गया तो बन गया आदाय। लेप में पीछे य बच जाता है बस, ठीक है। वी उपसर्ग हा धातु लेप प्रत्यय हो गया आपका। इसी प्रकार ग में क्या है, त प्रत्यय, कत नहीं बोलते इसे, त प्रत्यय बोलते हैं। पुल्लिंग में हमेशा पीछे तय लगा रहता है, याद रखना। जैसे चिंतिता लिखा हुआ है, स्त्रीलिंग में ता लगा रहेगा, त में आ की मात्रा, नपुंसक लिंग में तम लगा रहेगा, लेकिन यहाँ पे पुल्लिंग ही है तो धातु लगा दीजिए चिंत प्लस त प्रत्यय तो बन गया चिंतिता, चिंत धातु प्लस त प्रत्यय चिंतिता बन गया। गल धातु प्लस त प्रत्यय गलिता बन गया, ठीक है। तुमुन प्रत्यय है आगे, दातुम बना हुआ है जिससे तुम शेष बच जाता है तुमुन धातु में, ठीक है। पातुम में पा प्लस तुमुन, सनातुम में स्ना प्लस तुमुन, कर्तुम में क्री प्लस तुमुन, उसी प्रकार बाकी। कर्तव्यम यानी कि तव्यत प्रत्यय है, पुल्लिंग में तव्य रह जाता है, स्त्री में तव्य और नपुंसकलिंग में तव्यम, तो यहाँ पर पा प्लस तव्यम क्या हो गया, पा प्लस तव्यत प्रत्यय, त्रि प्लस त्रि धातु तैरने वाली प्लस तव्यत, दृश धातु तव्यत प्रत्यय। क्लियर। चलिए arrange the sentence according to the story. तो अब मैंने क्या किया है, नंबरिंग डाल दी है स्टोरी में। सबसे पहले क्या हुआ था, तो सबसे पहले जो हुआ उसके आगे नंबर डाल दिया, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पर जब वो तालाब में प्रवेश कर गया तो ये सारी नंबरिंग डाली हुई है। आप चैप्टर को ध्यान से एक्सप्लेनेशन के ज़रिए सुन लीजिएगा, समझ लीजिएगा। चैप्टर टू का सेवन्थ क्वेश्चन है, कथना नाम समक्षम, कथन के समक्ष आम जा नहीं लिखे, हाँ लिखो या ना लिखो। व्याघ्र युवा था? नहीं। पथिक दरिद्र था? हाँ। व्याघ्र पर विश्वास करना चाहिए था, विश्वसनीय था वो? नहीं। व्याघ्र मूर्ख था? व्याघ्र धूर्त मतलब कपटी, मूर्ख नहीं कपटी था, हाँ। गुणा श्रेष्ठ, गुण श्रेष्ठ होते हैं ना कि स्वभाव नहीं।
पांथ सरसी प्राविशत, जो राही है वो तालाब में प्रवेश किया और पंख में कीचड़ में फंस गया। आम, हाँ। दिए गए वाक्य को लिटिल लकार में बदलना है, फ्यूचर टेंस में बदलना है। गतवान का बन गया गमिष्यति, अभवत का भविष्यति, अचिंत्यत का चिंतिष्यति, आसम का भविष्यामि, क्योंकि हमें देखना है कि ये आसम कहाँ आया है, तो आपको पता चल जाएगा भविष्यामि यानी कि उत्तम पुरुष में आसम आया, कहाँ पर आया है, लंग लकार में, तो हमें तो लिटिल लकार उत्तम पुरुष के एक वचन का देखना है, वो भविष्यामि होता है। दातुम इच्छामि, दातुम एच्छामि, अपतत पतिष्यति, तत्समीपम आगता तत्समीपम आगमिष्यति, मारितवान मारिष्यति। याद करने के लिए नीचे वृद्धि संधि यण संधि दे दी गई है, आप देख लीजिएगा। चैप्टर टू हो गया आपका कंप्लीट, आगे अनुवाद दिया हुआ है, अनुवाद को ध्यान से देख लीजिए और कुछ समझ में ना आए तो वीडियो को सुन लेना, क्योंकि कुछ वर्ड स्किप हो जाते हैं अनुवाद लिखते हुए, ठीक है। तो आप वीडियो को ध्यान से सुनिए वर्ड टू वर्ड, तो अपने आप एक्सप्लेनेशन समझ आ जाएगी और कॉपी पे उतारने के लिए अनुवाद आपको हेल्प के लिए दे दिया गया है। आप इसे समझिए, लिखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। आगे आपको अगले पैराग्राफ का मिलेगा, सेकंड पैराग्राफ। चैप्टर काफ़ी बड़ा है, लेकिन एक दो बार वीडियो को सुनेंगे तो दिमाग में बैठ जाएगा चैप्टर, ठीक है। कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं होती जब तक उसकी क्या ना की जाए, जब तक उसका अभ्यास ना किया जाए, ठीक है। तो अभ्यास करने से ही, बार बार अभ्यास करने से हमें चीज़ें जो हैं वो याद हो जाती है। बोपदेव की अगर स्टोरी आपने सुनी हो, बार बार उन्होंने प्रयास किया था तो परिश्रम से उनके कार्य सिद्ध हो गए थे, ठीक है। बोपदेव कौन है? बोपदेव हमारे संस्कृत के कवि हैं, उनके बारे में बात कर रही हूँ। बोपदेव की स्टोरी भी मेरे चैनल पर अपलोडेड है, देखनी हो तो आप देख सकते हैं, ठीक है। बाकी आगे फोर्थ पैराग्राफ की अनुवाद आगे मिल जाएगी आपको। इसके बाद चैप्टर थर्ड लेकर आपके सामने आऊँगी, पर पहले मैं व्यूज़ देखूंगी सेकंड चैप्टर पर कितने व्यूज़ आ पाते हैं, क्योंकि आपका जो अभी चैप्टर वन है वो व्यूज़ अच्छे नहीं मिल पा रहे हैं, क्योंकि दोस्तों के साथ अभी शेयर नहीं हुआ है चैप्टर। तो चैप्टर टू को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि वर्षा ऋतु चैप्टर थ्री लेकर मैं जल्दी आपके सामने आऊँ। Till then good bye, take care.